Assalamualaikum। इस वीडियो में हम Call Courier को Shopify Store के साथ सेटअप करेंगे। अगर आप ऑलरेडी कनेक्ट कर चुके हैं तो हमारे एप्लीकेशन के dashboard पे कुछ और वीडियोस भी अवेलेबल हैं जिनको आप फॉलो कर सकते हैं। आप Courier सेटिंग से Call Courier पे क्लिक कर देंगे, आपके पास ऐसा ऐसी स्क्रीन आ जाएगी। आप इनेबल बुकिंग को चेक कर लेंगे और यहाँ पे अपना लॉगिन आईडी एंटर करेंगे, जो कि आपको Call Courier का सीओडी का लॉगिन आईडी होता है। लॉगिन आईडी को एंटर करके सेव सेटिंग पे क्लिक कर देंगे। आपके पास अब ऐसी स्क्रीन अवेलेबल हो जाएगी। अब यहाँ पे आप अपना शिपर नेम एंटर कर सकते हैं, शिपर फ़ोन एंटर कर सकते हैं, इसी तरह अपना शिपर ईमेल एंटर कर सकते हैं, अपनी शिपिंग सिटी जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं और अपना एरिया आईडी भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। शिपर ओरिजिन में आप अपनी सिटी मेंशन कर देंगे। इसी तरह शिपर एड्रेस में आप अपना एड्रेस मेंशन कर देंगे जो कि लेबल पे भी प्रिंट होता है। शिपर टाइप में आप सीओडी, नॉन सीओडी, ओवरलैंड में से कोई से भी बाय डिफ़ॉल्ट रख सकते हैं। नॉर्मली सीओडी रखा जाता है। इसी तरह शिपर हैंडलिंग के अंदर आप फ्रेजाइल और नॉन फ्रेजाइल कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट वेट में आप 0.5 एंटर कर देंगे और शिपर रिमार्क्स में आप अपने कोई भी रिमार्क्स एंटर कर सकते हैं जो कि लेबल पे प्रिंट होता है। हैं कि आइटम डिटेल्स जो हैं वो आपके लेबल्स पे प्रिंट हो तो आप इसको इनेबल कर देंगे। अगर आप चाहते हैं कि आइटम एसकेयू भी लेबल पे प्रिंट हो तो आप इसको इनेबल कर देंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपके ऑर्डर जैसी ही शिपमेंट आपकी बुकड हो Courier कंपनी पे तो आपके Shopify में वो ऑटो फुलफिलमेंट हो जाए तो आप इसे चेक कर लेंगे। इसी तरह अगर आप चाहते हैं कि आपकी ट्रैकिंग डिटेल्स जो हैं Courier की हर ऑर्डर के साथ सेव हो ऑर्डर के इनसाइट में तो आप इसको इनेबल कर देंगे। इसी तरह ऑटो कैलकुलेट और ऑटो कैलकुलेट पीसीस को आप इनेबल कर सकते हैं। अगर आप कोई ऑनलाइन पेमेंट गेटवे यूज़ कर रहे हैं जैसे कि बैंक ट्रांसफ़र या क्रेडिट कार्ड, इजी पैसा, जैज़ कैश, किस्त पे, तो आपके ऑर्डर की ऑलरेडी आपको पेमेंट रिसीव हो चुकी होती है, तो उसकी सीओडी करने के लिए आपको उसकी सीओडी अमाउंट ज़ीरो करनी पड़ती है। अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे तो वो ऑटोमेटिकली जब आप बुकिंग कर रहे होंगे तो वहाँ पे अमाउंट ज़ीरो मेंशन हो जाएगी, आपको मैनुअली रिकैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा। इसी तरह कस्टमर प्रोवाइडेड ऑर्डर नोट्स जो हैं अगर आप आप रिमार्क्स में भी प्रिंट कराना चाहते हैं तो आप उसको इनेबल कर लेंगे और सेव सेटिंग्स पे क्लिक कर लेंगे। आपकी सेटिंग सेव हो जाएगी और अब आप बुकिंग कर सकेंगे।